Yes people, done with your break. आप लोगों का ब्रेक हो गया। ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है। और ब्रेक से पहले मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया था टैक्सेशन से रिलेटेड, कल एक अपने पेपर में क्या आता है, कैसे है, कितने मार्क्स का है, 30 मार्क्स का इंटरनेशनल टैक्सेशन, 70 मार्क्स का ये, 30 मार्क्स का एमसीक्यूज, गवर्नमेंट है वो टैक्सेस क्यों लगाती है, वो सब चीजें मैंने आपको बताई। अब अपन चालू करते हैं that is the basic concept and tax rate for the assessment year 21-22। अब एक चीज समझना, मैंने जैसा आपको बताया कि आपको इनकम टैक्स पढ़ने के लिए किन किन चीजों का नॉलेज होना चाहिए, इनकम टैक्स लॉ को पढ़ने के लिए मैंने बोला आपको नॉलेज होना चाहिए एक तो आपका इनकम टैक्स एक्ट 1961 का। इनकम टैक्स एक्ट 1961 ये बेसिकली आपका विराट कोहली है। एक क्रिकेट टीम में विराट कोहली जितना इंपॉर्टेंट है, कैप्टन है, वैसे ही यहाँ पे जो कैप्टन है that is the income tax act 1961, और उसको सपोर्ट करने के लिए जो है वो इनकम टैक्स रूल्स बनाए जाते हैं। तो देखो बेटा, income tax act is the main source of the income tax law. Law किसको बोलते हैं मैं पहले बता चुका हूं। लॉ एक ब्रॉडर टर्म है और लॉ के अंदर ही एक्ट है, रूल्स है, नोटिफिकेशन, सर्कुलर, केस लॉज, ये सब मिल जाते हैं, तब जाके अपन बोलते हैं एक्ट, तब जाके हम क्या बोलते हैं एक्ट करके। तो देखो क्या लिखा हुआ है, income tax act 1961। Income tax act is the main source of the income tax law. It provide determination of total income, इसमें लिखा हुआ है टोटल इनकम कैसे निकालना, tax liability and procedure for the assessment etcetera etcetera, ये सब चीजें इनकम टैक्स एक्ट में लिखी हुई है। मींस मेन प्रोविजन जो है वो इनकम टैक्स एक्ट में दे रखे होते हैं। Income tax rules 1962, income tax act empower central board of direct tax, that is called CBDT. अपने रेवेन्यू के दो बोर्ड है, one is the CBDT central board of direct tax, और एक होता है तुम्हारा सीबीआईसी जो जीएसटी, इनडायरेक्ट टैक्सेस, कस्टम वगैरह से रिलेटेड देखता है, तो दैट इज कॉल्ड सीबीआईसी। पहले सीबीईसी हुआ करता था, now it is a CBIC. To make the rules, और सीबीडीटी क्या करता है, रूल्स बनाता है। जितने भी फॉर्म है, जैसे तुम्हारे जो आईटीआर फॉर्म्स आते हैं, आईटीआर 1, आईटीआर 2, ये कहाँ लिखा हुआ है, ये रूल्स में लिखा हुआ है। डेप्रीशिएशन की रेट कहाँ लिखी हुई है, वो रूल्स में लिखी हुई है करके, ठीक है। एक क्या हुआ, एक बंदा आया और वो बंदा बोलता है कि चलो मुझे पढ़ाना है, तो मैंने उससे एक सिंपल सी चीज पूछी, मैंने कहा कंप्यूटर पे डेप्रीशिएशन की रेट क्या है, तो ही सेड that 40%। मैंने कहा पहले भी 40 था, उसने बोला नहीं नहीं पहले 60 हुआ करता था, नाउ इट इज 40%। मैंने कहा कहाँ लिखा हुआ है ये, तो वो बोलता है सेक्शन 32 में। तो मैंने बोला सेक्शन 32 कहाँ, तो क्या बोलता है इनकम टैक्स एक्ट में लिखा हुआ है। तो मैंने उसको इनकम टैक्स एक्ट पूरा दे दिया। मैंने बोला इसमें से ढूंढ के बता कि सेक्शन 32 में ये कहाँ लिखा हुआ है कि कंप्यूटर पे डेप्रीशिएशन की रेट 40% रहेगी। उसने बेचारे ने 6 बार ढूंढ लिया उस पर, तो भी नहीं मिला।
क्योंकि इनकम टैक्स की जो डेप्रीशिएशन की रेट है वो रेट्स आपको एक्ट में नहीं दे रखी, वो रूल्स में दे रखी है। एक्ट में सिर्फ क्या लिखा हुआ है कि प्रिस्क्राइब रेट से आपको डेप्रीशिएशन अलाउ होगा, तो उसको सपोर्ट करने के लिए क्या होते हैं, रूल्स होते हैं। जैसे आपने जीएसटी में देखा होगा, मेन प्रोविजन है वो जीएसटी एक्ट में दे रखा है, बट उसको सपोर्ट करने के लिए रूल्स होते हैं, जैसे वैल्यूएशन रूल्स है, ठीक है, तो वो सब कहां पे होते हैं, रूल्स में दे रखे हैं। तो वैसे ही जितने भी फॉर्म है, प्रोसीजर है, principle of valuation of perquisite are provided in the rules, कि परक्यूजिट की वैल्यू कैसे लेनी है। जैसे आपने सुना देखा होगा इंटरमीडिएट में कि कार में वो कैसे लेते थे 1600 सीसी, और वो सब कहां दे रखा है, वो सब रूल्स में दे रखा है, ठीक है। अब एक बात बताओ, तीसरा सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट और इंपॉर्टेंट पार्ट होता है that is the finance act. क्योंकि भैया जितने भी अमेंडमेंट्स आते हैं हर साल, because act तो बना दिया 1961 में, रूल्स भी बना दिए, लेकिन एक बात बताओ, जितने भी अमेंडमेंट्स होंगे हर साल अमेंडमेंट होते हैं वो फाइनेंस एक्ट के थ्रू होते हैं। और जैसा कि कल आपको मैंने ब्रेक से पहले बताया था कि फाइनेंस एक्ट कैसे बनता है, सबसे पहले फाइनेंस बिल प्रेजेंट होता है। जो फाइनेंस मिनिस्टर रहता है, और फाइनेंस मिनिस्टर क्या करता है, लाइक अभी निर्मला सीतारमण जी है, वो फाइनेंस बिल प्रेजेंट करेंगे कहां पे, पार्लियामेंट में। और वो बिल पे थोड़े टाइम के बाद में एक डिस्कशन सेशन होता है, और वो डिस्कशन सेशन के बाद में वो वहां से फाइनेंस बिल पास किया जाता है। उसके बाद में वो प्रेसिडेंट के पास जाता है, और जिस दिन प्रेसिडेंट उसको अप्रूवल दे देता है उस दिन से वो फाइनेंस एक्ट बन जाता है, ठीक है, उस दिन से वो क्या बन जाता है, फाइनेंस एक्ट। अब एक चीज समझना, फॉर your examination, आपके एग्जामिनेशन के लिए फाइनेंस एक्ट 2020 इज एप्लीकेबल। जो भी फाइनेंस एक्ट 2020 से जितने भी अमेंडमेंट हुए हैं that is applicable for your examination. इसका मतलब this finance act 2020 is basically for the previous year 2021। Previous year 2021 means जो अपन अभी आज है, प्रीवियस ईयर 2021 में जो इनकम कमा रहे हैं उसके लिए असेसमेंट ईयर कौन सा होगा, तो मैं बोलूं assessment year 21-22। So Finance Act 2020 is applicable for previous year 2021 and assessment year 21-22 है वो 21-22 के लिए ये अमेंडमेंट्स एप्लीकेबल होंगे करके, ठीक है। अब एक चीज समझना, आप मुझे ऐसा पूछ सकते हो कि सर अमेंडमेंट जो होते हैं फाइनेंस एक्ट में वो कब से एप्लीकेबल होते हैं। देखो वहां जब भी कोई अमेंडमेंट होता है, कोई भी प्रोविजन होता है, उसमें लिखा हुआ रहता है कि ये प्रोविजन इस असेसमेंट ईयर से एप्लीकेबल है। उस प्रोविजन में ही लिखा होता है। अगर जो अमेंडमेंट होता है उस अमेंडमेंट में लिखा होता है कि दिस अमेंडमेंट इज एप्लीकेबल। कभी-कभी रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट भी होते हैं। आप बोलोगे ये रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट क्या बला है? रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट में पीछे से, like I can take one example कि आज कोई सेक्शन, कोई मतलब सेक्शन में अमेंडमेंट किया और बोला ये 2001-2 से, तो that is called retrospective amendment, but mostly amendments होते हैं वो प्रोस्पेक्टिव होते हैं। अब आप बोलोगे कौन सी डेट से एप्लीकेबल होते हैं, तो उसमें बहुत बार क्या होता है पता है कि जो अमेंडमेंट होता है ना उसमें लिखा होगा एज मे बी नोटिफाइड।
As may be notified from the date on which is as may be notified. As may be notified means उसके लिए सेपरेटली नोटिफिकेशन आएगा, और जिस दिन वो नोटिफिकेशन डालेंगे, जिस दिन वो नोटिफिकेशन आएगा, उस दिन से वो अमेंडमेंट है वो एप्लीकेबल होगा। तो देखो फाइनेंस एक्ट में स्पेसिफिकली बहुत बार तो डायरेक्टली लिख लिया होता है कि it is from assessment year so and so, तो भैया वो उस असेसमेंट ईयर से एप्लीकेबल है। और अगर मान लो वहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है एज मे बी नोटिफाइड, मतलब वो नोटिफिकेशन की डेट से एप्लीकेबल होगा, उसके लिए अलग से नोटिफिकेशन आएगा और जिस दिन नोटिफिकेशन आएगा उस दिन से वो अमेंडमेंट एप्लीकेबल होगा। तो देखो क्या लिखा हुआ है फाइनेंस एक्ट, तीसरा सोर्स आपका। सबसे पहले क्या होता है, presenting the bill. Every year finance minister present a finance bill in the parliament. Parliament में वो फाइनेंस बिल है वो प्रेजेंट करता है, which contain various amendment proposed to be made in the direct and indirect taxes. Finance Bill 2020 presented by Nirmala Sitharaman as on the 1st Feb 2020 को निर्मला जी ने ये बजट प्रेजेंट किया था, फाइनेंस बिल प्रेजेंट किया था। उसके बाद उसको अप्रूवल आता है, और अप्रूवल कैसे होता है देखो, as soon as bill passed by the both the house of parliament and thereafter receive the approval from the president, it becomes the Finance Act. जो फाइनेंस बिल 2020 है that becomes the Finance Act on 27 March 2020. जो 27 मार्च 2020 गया वो 27 मार्च को प्रेसिडेंट ने साइन कर लिया था, तो 27 मार्च 2020 को फाइनेंस बिल 2020 है वो फाइनेंस एक्ट 2020 बन गया था after receive the approval of the president. Next part, amendments. The amendments proposed therein are then incorporated in the Income Tax Act, and the Finance Act brings amendment to the direct tax laws and it provide the tax rates also. जो फाइनेंस बिल होता है, देखो अपनी जो टैक्स रेट होती है ना, स्लैब रेट वगैरह, ये कहाँ दे रखी है? ये इनकम टैक्स एक्ट में नहीं दे रखी, ये हर साल आपके फाइनेंस एक्ट में दे रखी होती है। हर साल फाइनेंस एक्ट में दे रखी होती है कि आपके लिए टैक्स रेट क्या रहेगी। अब एक और कंसेप्ट आता है notification and circular from CBDT. ये क्या होता है? नोटिफिकेशन और सर्कुलर में क्या फर्क है? पहली चीज तो नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन किसको बोलते हैं पता है? कि किसी भी चीज को नोटिफाई करना, मतलब अमेंडमेंट करना। जैसे मैंने बोला एक तो कि भाई कोई अमेंडमेंट आता है उसके लिए ऐसा लिखा हुआ है एज मे बी नोटिफाइड, तो जिस दिन वो नोटिफाई करेंगे उस दिन से वो अमेंडमेंट एप्लीकेबल होगा। अब एक चीज समझना, जो नोटिफिकेशन होता है ना वो आपके लिए बाइंडिंग होता है, मीन्स आपको मानना ही मानना है। अगर कोई नोटिफिकेशन आता है तो नोटिफिकेशन आपको मानना ही मानना है। For an example I can take one example कि सपोज जब जीएसटी का एग्जांपल लेता हूं, जीएसटी में कहीं पे रेट 9% थी, अब उनका गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन आया कि ये रेट 18% होगी जीएसटी की रेट करके, ठीक है, या 12% से 18% हो गई, अब 18% हो गई, वो नोटिफिकेशन है, so you have to follow that, आपको मानना ही पड़ेगा, it is binding to all. Means department के लिए भी बाइंडिंग है एज वेल एज आपके लिए असेसी के लिए भी बाइंडिंग है, दैट इज कॉल्ड नोटिफिकेशन।
लेकिन जो सर्कुलर रहते हैं ना, सर्कुलर किसी प्रोविजन को क्लेरिफाई करने के लिए होते हैं। जैसे कोई प्रोविजन है उसको क्लेरिफाई करने के लिए वो लोग सर्कुलर इशू करते हैं, और ये सर्कुलर रहते हैं ये डिपार्टमेंट के इंटरनल पर्पस के लिए रहते हैं, डिपार्टमेंट के इंटरनल पर्पस के लिए रहते हैं। Circular is not binding to the assessee, it is binding to the department. Department पे ये बाइंडिंग होते हैं, डिपार्टमेंट को ये फॉलो करने पड़ते हैं, लेकिन असेसी पे ये बाइंडिंग नहीं होते हैं। अगर कोई सर्कुलर असेसी के लिए बेनिफिशियल है तो असेसी उसको ऑप्ट कर सकता है, but if it is not beneficial to assessee तो असेसी उसको इग्नोर भी कर सकता है। तो मैं बोलूं notification is binding for both department as well as assessee, सबके लिए बाइंडिंग है। But circular are binding to the department only. If it is beneficial to assessee तो असेसी उसको फॉलो कर सकता है, अदरवाइज असेसी उसको फॉलो नहीं करेगा तो भी चलेगा। अब एक चीज समझना, एक एग्जांपल लेता हूं सर्कुलर और नोटिफिकेशन का। नोटिफिकेशन तो आपको पता ही है, आजकल इंस्टीट्यूट के भी बहुत नोटिफिकेशन आते रहते हैं। तो नोटिफिकेशन इज बेसिकली बाइंडिंग, ठीक है। एक सर्कुलर का एग्जाम्पल लेता हूं। आपको याद है आपके ऑफिस में आपने ऑडिट फीस के लिए अपने क्लाइंट को बिल भेजा, और क्लाइंट को जो बिल भेजा उसकी वैल्यू है 1 lakh rupees, that is your fees. इसमें आपने जीएसटी ऐड किया 18,000, आगे वाले का टोटल 1,18,000 का 1,18,000 का बिल है। अब एक बात बताओ मुझे, वो जो आपको पेमेंट करेगा तो उसमें टीडीएस काटेगा प्रोफेशनल फीस पे अंडर सेक्शन 194J, और 194J में जो टीडीएस काटेगा तो टीडीएस 10% कटता है, अभी थोड़े टाइम के लिए 7.5% किया गया है। तो मान लो इस पे जो 7.5% टीडीएस है वो टीडीएस कितने पे काटेगा, आप ही बताओ, 1,18,000 पे काटेगा या फिर सिर्फ 1 लाख पे काटेगा? जो टीडीएस है वो 1,18,000 पे काटेगा क्लाइंट या ओनली 1 लाख पे काटेगा? Right answer is only 1 lakh पे काटेगा। वो क्या करेगा 1 लाख पे, क्योंकि जो जीएसटी ऑन सर्विस कंपोनेंट है उस पे टीडीएस नहीं काटोगे तो भी चलेगा। ये एक सीबीडीटी का सर्कुलर है। अब एक बात बताओ, अगर मान लो किसी बंदे ने पूरे 1,18,000 पे काट लिया, किसी बंदे ने पूरे 1,18,000 पे काट लिया, तो क्या ये गलत हो जाएगा क्या? आंसर इज नो, ऐसा कोई गलत नहीं है। आपने काट लिया तो काट लिया, कोई दिक्कत नहीं करके, ठीक है, आपने वो सर्कुलर फॉलो नहीं किया। But since this circular is beneficial to assessee, तो लोग इसको फॉलो करते हैं, बेनिफिशियल है, आप फॉलो कर सकते हो, और आप टीडीएस है वो सिर्फ 1 लाख पे काटोगे। You got my point और नॉट? यस, देखो क्या लिखा हुआ है, circular are issued by CBDT to clarify the meaning, clarify the meaning and scope of certain provision contained in the act. Means act में जो प्रोविजन है उसका मीनिंग बताने के लिए, स्कोप बताने के लिए ये इशू होते हैं।
Notification are issued by central government और CBDT to give effect of provision of the act. Means act का कोई प्रोविजन है उसमें लिखा हुआ है as may be notified, means वो अमेंडमेंट का इफेक्ट देने के लिए वो लोग नोटिफिकेशन इशू करेंगे। Circular are binding to the assessing officer but not to the assessee and courts. However, assessee can take the advantage of circular which are beneficial to them. उसका एग्जाम्पल मैं अभी आपको बता चुका हूं, ठीक है। चलो उसके बाद तुम्हारे कोर्ट के जजमेंट, अपन क्या पढ़ रहे हैं, source of income tax law. Means income tax law को पढ़ने के लिए क्या-क्या चीजों को आपको नॉलेज होना चाहिए। Income tax act 1961, income tax rules 1962, उसके बाद फाइनेंस एक्ट 2020 वाला तुम्हारे लिए, सर्कुलर नोटिफिकेशन एंड तुम्हारा सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जजमेंट। ये जजमेंट क्यों आते हैं? क्योंकि लिटिगेशन होती है, हर चीज एक्ट में दी हुई नहीं होती है, कहीं ना कहीं पे लिटिगेशन वाला पॉइंट आता है, तो वो लिटिगेशन वाला पॉइंट फिर कोर्ट में जाता है और कोर्ट क्या करती है, उस पर जजमेंट देती है, वो जजमेंट भी आपको ध्यान रखने पड़ते हैं। तो देखो, various issues which are arise out of the provision of the act are decided by the High Court and Supreme Court. उसके बाद अपन कुछ सेक्शन पढ़ते हैं इनकम टैक्स की, जो बेसिक सेक्शन है वो बेसिक सेक्शन अपन पढ़ते हैं, और सबसे पहली section that is section number 4, it is called charging section. देखो हर एक्ट की एक चार्जिंग सेक्शन होती है, जैसे जीएसटी की चार्जिंग सेक्शन होती है कि भाई जीएसटी कब लगता है, वैसे इनकम टैक्स कब लगता है। तो इनकम टैक्स की चार्जिंग सेक्शन इज सेक्शन 4, और सेक्शन 4 बड़ा सिंपल सा काम बोलती, बात बोलती है कि जो भी आप प्रीवियस ईयर में कोई भी पर्सन है जिसने जो प्रीवियस ईयर में इनकम कमाई है, उस प्रीवियस ईयर की जो इनकम है उस पे असेसमेंट ईयर में टैक्स लग जाएगा। प्रीवियस ईयर में अगर आप जो इनकम कमाते हो फॉर एवरी पर्सन, उस इनकम पे असेसमेंट ईयर में आपको टैक्स लग जाएगा। ये तुम्हारी चार्जिंग सेक्शन बोलती है। तो देखो चार्जिंग सेक्शन क्या बोलती है, that is section 4। Income tax is charge for every assessment year. पहली चीज ये हर असेसमेंट ईयर में लगेगा, ऐसा नहीं कि आपको एक बार लग गया उसके बाद टैक्स ना लगे, ऐसा नहीं। एवरी असेसमेंट ईयर जो आप इनकम कमाओगे उस पर टैक्स लगेगा, every assessment year. It is charge on every person as defined in section 231, means her person की इनकम पे। अब पर्सन का मतलब क्या होता है वो तुमको यहां पे मैंने दे रखा है पर्सन की definition section 2 clause 31, not sub section, it's clause 31। So 231 में पर्सन की डेफिनेशन दे रखी है। तो एवरी पर्सन की जो भी इनकम है उस पर टैक्स लगेगा। It is charge on the total income earn by the person during the previous year. Means जो प्रीवियस ईयर में उसने इनकम कमाई, असेसमेंट ईयर में उस पर क्या लग जाएगा, tax. The tax is levied at the rate prescribed by the Finance Act. देखो फाइनेंस एक्ट में जो रेट दे रखी है उस रेट से टैक्स लगता है। तो यहां पे सेक्शन 4 में ही लिख लिया है कि जो फाइनेंस एक्ट में जो रेट दे रखी है उस रेट से है वो टैक्स लगेगा। तो मैं बोलूं चार्जिंग सेक्शन क्या बोलती है कि एवरी असेसमेंट ईयर में एवरी पर्सन को प्रीवियस ईयर में जो टोटल इनकम कमाई जाती है उस पे उसको टैक्स भरना पड़ता है। You got my point और नॉट? यस। चलो अब एक बात समझना सर, ये प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर क्या होता है? तो मैं एक सिंपल सा लॉजिक आपको बताऊं, previous year assessment year intermediate में हम अच्छे से इसको बताते हैं previous year assessment year, but in simple language previous year is a year in which you earn the income. Means whatever earning का जो ईयर है, जिस ईयर में इनकम कमाते हो that is called previous year, और जिस ईयर में आप उस पर टैक्स भरोगे that is called your assessment year. और इन सिंपल वर्ड को बता दूं, प्रीवियस ईयर ये है तो उसके नेक्स्ट वाला ईयर है वो तुम्हारा असेसमेंट ईयर है, और I can say that assessment year के पहले वाला ईयर है that is called your previous year. अब एक चीज समझना, सबसे पहले अपन असेसमेंट ईयर की बात करते हैं। असेसमेंट ईयर को डिफाइन किया हुआ है सेक्शन 2 क्लॉज 9 में, और यहां पे क्या लिखा हुआ है, assessment year means the period of 12 month commencing on first day of April every year. Income earned in previous year is taxed in assessment year. For assessment year 21-22 is a period of 12 month commencing from the 1st April 21 and ending on 31st March 2022. तो मैंने क्या बोला, यहां लिखा है कि 12 मंथ का पीरियड जो ऑलवेज फर्स्ट अप्रैल को चालू होता है, means assessment year will be always of 12 month, हमेशा 12 मंथ का ही पीरियड रहेगा करके, ठीक है, और वो फर्स्ट अप्रैल को चालू होगा और थर्टी फर्स्ट मार्च को कंप्लीट होगा, that is called your assessment year. और जो प्रीवियस ईयर में इनकम कमाते हो उस पर टैक्स है वो आपके असेसमेंट ईयर में लगेगा। So for your examination your assessment year is 21-22. So this will start from 1st April 21 till 31st March 22. This is called your assessment year. अब एक चीज समझना, प्रीवियस ईयर किसको बोलेंगे? तो मैं बता दूं, असेसमेंट ईयर से पहले वाला जो पीरियड है, असेसमेंट ईयर जो होता है उसके पिछले वाला ईयर है, that is called your previous year, that is called your previous year. तो देखो क्या लिखा हुआ है, previous year, section 3। Previous year means a financial year immediately preceding the assessment year, assessment year से पहले वाला। For assessment year 21-22, the previous year shall be period from 1st April 2020 till 31st March 2021. Total income earned in previous year 2021 is asse-, assessed in assessment year 21-22. अब एक बात बताओ, क्वेश्चन ये आता है कि प्रीवियस ईयर क्या हमेशा 12 मंथ का होगा? असेसमेंट ईयर तो हमेशा 12 मंथ का होगा, क्या प्रीवियस ईयर भी हमेशा 12 मंथ का होगा? Answer is no. Normally ये 12 मंथ का होता है, लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शन है। जैसे आपने बिजनेस कोई नया चालू किया है अगर आपने कोई नया बिजनेस चालू किया in the month of the September, first September को, तो वो वाला प्रीवियस ईयर फर्स्ट सितंबर से चालू होगा और थर्टी फर्स्ट मार्च तक कंप्लीट होगा। मींस वो वाला प्रीवियस ईयर है वो फर्स्ट सितंबर से चालू होगा और थर्टी फर्स्ट मार्च को कंप्लीट होगा। देखो असेसमेंट ईयर ऑलवेज ट्वेल्व मंथ का होगा, बट प्रीवियस ईयर ट्वेल्व मंथ से कम हो सकता है अगर आपने कोई नया सोर्स ऑफ इनकम या तो जनरेट किया है उस साल में, तो जिस डेट को वो सोर्स ऑफ इनकम एग्जिस्टेंस में आया वहां से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च ये तुम्हारा प्रीवियस ईयर रहेगा। तो प्रीवियस ईयर ट्वेल्व मंथ से कम का हो सकता है। अब एक और चीज समझना, आप मुझे बोलोगे क्या सर हमेशा ऐसा होता है कि प्रीवियस ईयर में जो इनकम कमाते हैं उस पर टैक्स असेसमेंट ईयर में ही भरना है, मींस रिटर्न वगैरह असेसमेंट ईयर में ही भरना है? आंसर इज नॉर्मली यस, लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस होते हैं। जैसे कोई पर्सन इंडिया छोड़ के परमानेंटली जा रहा है, या इंडिया से अगर शिप कोई आई थी वो शिप चली जाती है, तो उनके लिए प्रीवियस ईयर में ही टैक्स भरना पड़ जाता है करके, ठीक है। तो वो कुछ एक्सेप्शंस होते हैं जो आगे आएंगे। देखो क्या लिखा हुआ है, provided that in case of business or profession newly set up or the source of income newly coming into existence, the financial year, uh, the, in that financial year, the previous year shall be period beginning with the date of setting up of, of the business or profession, or as the case may be, the date on which the source of income is newly comes into existence and ending with that financial year. तो भैया जैसे आपने बिजनेस या प्रोफेशन चालू किया वो फर्स्ट सितंबर को किया, तो previous year will start from first September till thirty first March. Person का डेफिनेशन क्या होता है? देखो दो डेफिनेशन लास्ट, एक तो पर्सन और एक तुम्हारा असेसी। तो क्वेश्चन ये आता है पर्सन कौन होता है और असेसी कौन होता है। पर्सन में तुम्हारे सात पर्सन है वो यहां पे कवर किए हुए हैं। सात पर्सन कौन? Individual, H U F, A O P B I, artificial juridical person, local authority, company and partnership firm. Individual, H U F, company, firm, A O P B I, local authority and artificial juridical person. Individual का मतलब क्या होता है? एक नेचुरल पर्सन। आप हो, मैं हूं, हम इंडिविजुअल है तो हम पर्सन की डेफिनेशन में आएंगे। एच यू एफ हिंदू लॉ के हिसाब से, हिंदू लॉ के हिसाब से एक हिंदू फैमिली है वो एक अप, अगर सेपरेट एंटिटी मानी जाएगी और उसको बोला जाता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। अब आगे जाके ये बोल रहे हैं कि जब डीटीसी आएगा, डायरेक्ट टैक्स कोड आएगा, इनकम टैक्स का आगे हो सकता है डायरेक्ट टैक्स कोड आ जाए, उसमें एचयूएफ नाम की जो चीज है उसको हटा दिया है। अभी एचयूएफ कौन बना सकता है? कोई भी हिंदू फैमिली बना सकती है। क्या मुस्लिम लोग एचयूएफ बना सकते हैं? आंसर इज नो, मुस्लिम लोग नहीं बना सकते, ईसाई नहीं बना सकते करके, ठीक है। जो हिंदू लोग हैं वो बना सकते हैं, जो जैन है वो बना सकते हैं, because Jain are part of the Hindu. तो जैन है वो जैन लोग है, वो लोग एचयूएफ है वो एचयूएफ बना सकते हैं। अब एक चीज समझना, एचयूएफ के बाद कंपनी, कंपनी में body corporate, private limited, limited जो कंपनी होती है वो सब तुम्हारे कंपनी में आ जाएगी। पार्टनरशिप फर्म, एक चीज याद रखना, फर्म में हमेशा एलएलपी इंक्लूड होगी।
जो लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप है that is always included in the firm. LLP को आप अलग नहीं मानोगे, फर्म मतलब एलएलपी भी साथ में आ गया, normal partnership firm as well as the LLP है वो भी तुम्हारी फर्म ही मानी जाती है करके, ठीक है। अब एक चीज समझना सर, आप बोलोगे इनकम टैक्स में फर्म और एलएलपी में कोई फर्क है? आंसर इज नो, कुछ भी फर्क नहीं है। जो फर्म और एलएलपी है उसमें कोई फर्क नहीं है for the purpose of income tax act. Income tax act में जो फर्म का टैक्सेशन है वैसा ही एलएलपी का टैक्सेशन है, सिर्फ फर्क एक जगह आएगा जब मैं आपको प्रिजम्पटिव बेसिस टैक्सेशन पढ़ाऊंगा 44 एडी सेक्शन। जो 44 एडी पता है वो 8% 6% वाला ऑफिस में आपने किया होगा, वो फर्म के लिए होता है, लेकिन एलएलपी वो सेक्शन नहीं ले सकती। तो वहां पे जाके एक डिफरेंस आ जाता है फर्म और एलएलपी में, means that section is applicable to firm but that section is not applicable to LLP. वो एलएलपी पे वो सेक्शन है वो एप्लीकेबल नहीं होती है। You got my point और not? Yes, it is applicable to firm but it is not applicable to LLP. But otherwise मैं बता दूं फर्म एंड एलएलपी दोनों सेम है। अब आपके दिमाग में ऐसा आ रहा होगा, आ ही रहा है आपके दिमाग में, और दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर एलएलपी में तो पार्टनर की लायबिलिटी है वो लिमिटेड होती है। मैं बता दूं इनकम टैक्स के लिए ऐसा नहीं होता, इनकम टैक्स में ऐसा नहीं होता। इनकम टैक्स में एलएलपी का पार्टनर है उसकी भी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। मैं पार्टनरशिप फर्म में पढ़ाऊंगा, वहां एक सेक्शन पढ़ाऊंगा 167 सी, और 167 सी सेक्शन में ये लिखा हुआ है कि जो पार्टनर है ना उस 167 सी की लैंग्वेज ये चलती है, notwithstanding anything contain in income tax act 1960, sorry, notwithstanding anything contain in the LLP act 2008। जो पार्टनर की लायबिलिटी है वो यहां अनलिमिटेड है for the purpose of income tax act. तो मैं बता दूं बेटा, इनकम टैक्स में फर्म और एलएलपी में कोई फर्क नहीं है। आप प्रैक्टिकल लाइफ में फर्क देखते हो कि उसके लिए फाइलिंग करना पड़ता है, ये करना पड़ता है, वो करना पड़ता है, but for the purpose of income tax दोनों में कोई फर्क नहीं है। You got my point और नॉट? यस। चलो, तो मैंने क्या बोला, पर्सन में कौन कौन आएगा? इंडिविजुअल आएगा, कोई दिक्कत नहीं इंडिविजुअल में। एचयूएफ आएगा, कंपनी आएगा, फर्म एलएलपी आएगा, AOP BOI that is RT sorry association of person and body of individual. ये क्या होता है एओपी बीओआई? एओपी बीओआई के एग्जांपल के लिए I can take one example of the joint venture. किसी ने जॉइंट वेंचर बनाया और कोई फर्म वगैरह नहीं बनाया, जॉइंट वेंचर में लोग शामिल होते हैं और वो कुछ ना कुछ पर्पस के लिए, कुछ एम के लिए, कुछ बिजनेस वगैरह करते हैं, दैट इज कॉल्ड एओपी और बीओआई। इससे और सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं। आपने देखा होगा ट्रस्ट, जो चैरिटेबल रिलीजियस ट्रस्ट होते हैं, ट्रस्ट का तो काम किया ही होगा ऑफिस में। तो जो ट्रस्ट होते हैं वो ट्रस्ट जब तक रजिस्टर्ड नहीं होते, जब तक वो ट्वेल्व डबल ए में रजिस्टर्ड नहीं होते हैं, ट्वेल्व डबल ए या ट्वेल्व ए बी करके इस साल एक नई सेक्शन आई है, तो जब तक वो twelve double A, twelve double A B, twelve A B में रजिस्टर्ड नहीं होते तब तक हम उसको एओपी बीओआई ट्रीट करते हैं, means association of person and body of individual. अब आप बोलोगे एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में क्या फर्क होता है? एसोसिएशन ऑफ पर्सन में कोई भी पर्सन मेंबर बन सकता है, जैसे दो कंपनी जॉइंट वेंचर में एंटर करती है और वो कोई एंटिटी नहीं बनाती है तो उसको एसोसिएशन ऑफ पर्सन माना जाएगा, क्योंकि पर्सन है, company is a person. But body of individual में क्या होता है, सिर्फ इंडिविजुअल लोग मिलके ही काम करते हैं। जैसे आप, मैं और दो चार अपने फ्रेंड्स और अपन ने दस लोगों ने मिलके कुछ ऐसा क्लब जैसा वगैरह ऐसा कुछ बनाया मान लो, ठीक है, और उसको हमने सब इंडिविजुअल है तो उसको क्या माना जाएगा, body of individual. You got my point और नॉट? यस। अब एक और चीज समझना, लोकल अथॉरिटी। ये लोकल अथॉरिटी क्या होता है कि जो गवर्नमेंट के पैसे, जो गवर्नमेंट है वो पैसे देती है उसको और वो लोगों के लिए यूज करते हैं, that is called local authority. For example जैसे बीएमसी है हमारे यहाँ पे, जो BMC that is municipality corporation करके, ठीक है, आपके वहाँ पे जो ग्राम पंचायत है, म्युनिसिपलिटी है, ये सब तुम्हारे लोकल अथॉरिटी में आती है। और आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन में जो ऊपर कहीं नहीं आता, that is covered in the artificial juridical person. We can take a example of the देवी देवता। तो जितने भी भगवान हैं, देवी देवता है, that is covered in the artificial juridical person, that is called person का डेफिनेशन। तो टोटल सात पर्सन है जो इनकम टैक्स में पर्सन की डेफिनेशन में आते हैं, individual, HUF, company, partnership firm, AOP BOI, local authority and artificial juridical person. Sir assessee कौन होता है? ये तो बात आपने कर दी पर्सन की, सर असेसी कौन होता है? तो मैं बता दूं, इन पर्सन में से जो टैक्स पे करने के लिए लाइबल है, जो टैक्स पे करने के लिए लाइबल है, that is called assessee. Means person liable to pay tax under income tax act, then that person will be known as the assessee. I can take one example. You all are the person, but you are not assessee. I am the assessee also. I am a person also and assessee also, because person की definition तो मैं तुम्हें आता ही हूँ, as well as the मैं assessee हूँ। तो मैं in simple word आपको ये बोल दूं, all assessee are person, क्योंकि जितने भी assessee है वो person तो होंगे ही, but all person are not assessee. You are the person, but you are not assessee. But I am a person as well as assessee. You got my point or not? So I can say that all assessee are person, but all person are not assessee. तो देखो क्या लिखा हुआ है, assessee की definition क्या बोलती है section 2 clause 7 में। It means any person who is liable to pay tax or any other sum. Any other sum का मतलब क्या होता है, या तो टैक्स पे करने के लिए लाइबल है, या एनी अदर सम मींस अगर मान लो इनकम टैक्स में under income tax act 1961 any other sum means आपसे अगर डिपार्टमेंट फीस चार्ज कर रहा है या पेनल्टी चार्ज करता है, जैसे आपको पेनल्टी का ऑर्डर आ गया, तो क्या आप असेसी बन जाओगे? Answer is yes, because you are liable to pay any sum under the income tax act 1961। तो आप अगर कोई भी टैक्स या any other sum under income tax act 1961 पे करने के लिए लाइबल हो, then you will be treated as the assessee. Next part, लेकिन असेसी में कुछ और है जो स्पेसिफिकली डाले कि ये भी आ जाएंगे। कौन कौन? पहला, it includes Every person in respect of whom any proceeding under the act has been taken for the assessment. Means किसी का असेसमेंट चालू हो गया हो, क्या लिखा है? Every person in respect of whom any proceeding under the act has been taken for the assessment, उसका असेसमेंट चालू हो गया हो करके, ठीक है, और असेसमेंट उसकी खुद की इनकम से रिलेटेड, उसकी खुद की इनकम से रिलेटेड ऑफ हिज इनकम और income of any other person in respect of which he is assessable, या किसी और की इनकम से रिलेटेड, बट वो इनकम इस असेसी के हाथ में आती है तो वो असेसी बन जाएगा। I can take one example, मेरी कोई इनकम नहीं है, मेरा बेटा है, उसकी 4 लाख इनकम है, अब वो 4-5 लाख इनकम मान लो मेरे में क्लब होती है और असेसमेंट चालू हो गया, तो भैया एक बात बताओ, वो मेरा असेसमेंट मेरे बेटे की इनकम है ना, बट बेटे की इनकम मेरे में क्लब होनी चाहिए। तो यहां पे एक चीज समझना, इस केस में मैं असेसी बन जाऊंगा, तो मेरी इनकम का असेसमेंट या किसी और की पर्सन की इनकम का असेसमेंट जो मेरे हाथ में क्लब हो रही है, और the loss sustained by him or other any other person, or the amount of refund due to him or such any other person. Means in simple case, अगर इनकम टैक्स में कोई असेसमेंट चालू हो गया, कोई प्रोसीडिंग चालू हो गई आपके खिलाफ करके, ठीक है, आपकी खुद की इनकम लॉसेस को लेके, किसी और पर्सन की इनकम लॉसेस को लेके, तो उस केस में आप असेसी बन जाओगे। दूसरा, every person who is deemed to be assessee under any provision of act that is trustee of trust or a representative assessee. जैसे मान लो इनकम टैक्स में कहीं लिखा हुआ है कि आप डीम्ड टू बी असेसी माने जाओगे, तो डीम्ड टू बी असेसी हो तो भी आप असेसी बन जाओगे। जैसे ट्रस्ट के लिए जो ट्रस्टी होते हैं वो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं करके, ठीक है, तो भैया जो रिप्रेजेंटेटिव असेसी होते हैं तो जितने भी ट्रस्टी है वो भी असेसी बन जाएंगे। और every person who is deemed to be assessee in default under any provision, अगर मान लो आप इनकम टैक्स में कहीं पे भी असेसी इन डिफॉल्ट बन जाते हो, असेसी इन डिफॉल्ट का मतलब क्या होता है? जैसे आपको टैक्स भरना है या टीडीएस काटा है, टीडीएस गवर्नमेंट को भरना है, आपने टीडीएस भरा ही नहीं, तो टीडीएस भरा ही नहीं तो आप डिफॉल्ट में आ गए, तो आपको बोला जाता है असेसी इन डिफॉल्ट। तो जो असेसी इन डिफॉल्ट है वो भी असेसी माना जाता है। तो देखो मैं बोलूं असेसी कौन है, सबसे पहला अगर कोई पर्सन है लायबल टू पे टैक्स और any other sum under income tax act, that person is assessee. इसमें डीम्ड असेसी भी आ जाते हैं। कौन कौन? सबसे पहला अगर किसी के खिलाफ प्रोसीडिंग चालू हो गई है, कोई असेसमेंट वगैरह चालू हो गया उसकी खुद की इनकम से रिलेटेड या income of any other person या losses of any other person, खुद के लॉसेस से रिलेटेड कोई ना कोई इनकम टैक्स में प्रोसीडिंग इनिशिएट हो गई, तो वो असेसी की डेफिनेशन में आ जाएगा। या फिर जो कोई पर्सन है वो person deemed to be assessee है अंडर इनकम टैक्स एक्ट, वो भी आ जाएगा असेसी की डेफिनेशन में, या फिर असेसी इन डिफॉल्ट है तो वो भी असेसी की डेफिनेशन में आ जाएगा। You got my point और नॉट? यस। चलो अब अपन चालू कर रहे हैं आपके लिए सबसे interesting part, tax rate for the assessment year 21-22 के टैक्स रेट इस साल की क्या है।
तो हम चलते हैं अब टैक्स रेट पे। तो all people please pay attention, आपका ध्यान बोर्ड पे होना चाहिए, इधर उधर नहीं देखना। आपके पास बुक नहीं है तो भी चलेगा। चलो इधर देखो, आप सब लोग इधर देखोगे, मैं आपको अब सिखाने वाला हूं टैक्स रेट करके, ठीक है। और टैक्स रेट कौन से ईयर के लिए, तो मैं बता दूं हम सीखने वाले हैं tax rate for assessment year 21-22, या मैं बोल दूं प्रीवियस ईयर 2021, कि जो भी इनकम आपने प्रीवियस ईयर 2021 में कमाई उस पे असेसमेंट ईयर 21-22 में टैक्स लगेगा। तो उस ईयर के लिए टैक्स रेट क्या है बेसिकली, जो आज इनकम कमा रहे हैं, आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं, इससे जो मैं इनकम कमा रहा हूं ये प्रीवियस ईयर 2020, सॉरी प्रीवियस ईयर 2021 में इनकम कमा रहा हूं, टैक्स है वो असेसमेंट ईयर 21-22 में आएगा। तो सर उस पर टैक्स रेट क्या रहेगी? तो अब एक बात समझना, टैक्स रेट जो होती है ना वो दो तरह की टैक्स रेट होती है। इधर देखना सब लोग, टैक्स रेट है वो दो तरह की टैक्स रेट होती है। एक तो होती है तुम्हारी स्पेशल टैक्स रेट, एक तो तुम्हारी होती है स्पेशल टैक्स रेट। ये स्पेशल टैक्स रेट क्या होती है, जैसे कुछ इनकम पे स्पेशल रेट से टैक्स लगता है, देर आर सर्टेन इनकम, और वो सर्टेन इनकम पे स्पेशल रेट से टैक्स लगता है, उसके लिए स्पेशल टैक्स रेट। जैसे एक एग्जांपल लेता हूं मैं, इधर देखो, आपने ये सुना होगा इंटरमीडिएट में कि जो तुम्हारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है उस पे आपको 20% की रेट से टैक्स भरना पड़ता है। जो तुम्हारा short term capital gain triple one A वाला होता है, equity share, equity oriented mutual fund की यूनिट्स बेचते हो, उस पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है, तो वो आपको आपको कौन सी रेट से टैक्स भरना पड़ता है, 30 ना बेटा 15% की रेट से टैक्स भरना पड़ता है। वैसे ही आपने सुना था कि जो आपकी विनिंग्स की इनकम होती है ना उस पे आपको 30% की रेट से टैक्स भरना पड़ता है। तो ये सब स्पेशल रेट्स है, बहुत सारी रेट्स और आती है। जैसे एक LTCG 112A करके आता है, उसमें आपको 10% की रेट से टैक्स भरना पड़ता है। That is all called special rate. Means वो इनकम स्पेशल रेट से टैक्सेबल होगी, इसकी स्पेशल रेट है वो रेस्पेक्टिव सेक्शन में दे रखी है। तो स्पेशल रेट्स जो है वो हम टॉपिक्स के साथ में पढ़ेंगे। जैसे कैपिटल गेन में स्पेशल रेट्स जो है कैपिटल गेन पे, उस पे अपन कैपिटल गेन टॉपिक में पढ़ेंगे, विनिंग्स वाली विनिंग्स में पढ़ेंगे करके, ठीक है। उसके बाद में अगर मैं मान लो बात करूं नॉन रेजिडेंट के लिए कुछ स्पेशल रेट्स होती है, वो नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में पढ़ेंगे। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो स्पेशल रेट्स नहीं पढ़ने वाले, आज हम जो पढ़ने वाले हैं that is the general tax rate. आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो जनरल टैक्स रेट पढ़ने वाले हैं कि जनरल रेट क्या लगती है जो अदर इनकम पे लगती है। भाई एलटीसीजी 20% से जाएगा, एसटीसीजी ट्रिपल वन ए पंद्रह परसेंट से जाएगा, विनिंग 30% से जाएगी, बट सर जो बाकी इनकम होती है जैसे बिजनेस का इनकम हुआ, सैलरी का इनकम हुआ, हाउस प्रॉपर्टी का इनकम हुआ, जो नॉर्मल जिसके लिए स्पेशल टैक्स रेट नहीं है वो तुम्हारी जनरल टैक्स रेट या नॉर्मल टैक्स रेट से टैक्सेबल होती है। और आज हम सीखने वाले हैं आपकी नॉर्मल टैक्स रेट क्या है इस साल के लिए। तो देखो बेटा, मैं नॉर्मल टैक्स रेट की बात है वो चालू कर रहा हूं। सबसे पहले आपका ध्यान इधर होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं, in case of the individual HUF, AOP, BOI and artificial juridical person, ये जो लोग कितने तुम्हारे चार लोग हो गए, इंडिविजुअल HUF, AOP, BOI एक साथ लेते हैं, and artificial juridical person, company को छोड़ दिया, पार्टनरशिप फर्म को छोड़ दिया, लोकल अथॉरिटी को छोड़ दिया करके, ठीक है। तो मैंने यहां पे क्या लिया, individual HUF, AOP, BOI and artificial juridical person, इनके केस में टैक्स रेट क्या रहती है। तो देखो बेटा, इनके केस में आपको स्लैब रेट का बेनिफिट मिलता है। क्या मिलता है? स्लैब रेट का बेनिफिट। स्लैब रेट क्या होता है? तो इनके केस में लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अप टू 2,50,000 तक आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। If your income is up to 2,50,000 तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। उसके बाद मोर देन 2,50,000 अप टू 5 लाख, जो भी तुम्हारा मोर देन 2,50,000 अप टू 5 लाख है उस पर आपको 5% की रेट से टैक्स लगेगा। जो भी तुम्हारा मोर देन 5 लाख है एंड अप टू 10 लाख, जो 5 लाख से लेके और 10 लाख का इनकम है उस पर 20% की रेट से टैक्स लगेगा। और 10 लाख से जितना भी ज्यादा इनकम है उस पे आपको 30% की रेट से टैक्स लगेगा। That is called your general tax rate, और I can say that the normal tax rate in case of the individual HUF, AOP, BOI and artificial juridical person. Up to 2,50,000 no tax. 250 से लेके 5 लाख तक 5% लगेगा, 5 लाख से लेके 10 लाख तक 20% लगेगा एंड 10 लाख से ऊपर वाला जितना भी इनकम होगा उस पर आपको 30% की रेट से टैक्स लगेगा। अब आप मुझे यहां पे आपके दिमाग में बड़े क्वेश्चंस आ रहे होंगे। एक तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर एक बात बताओ ना, हमने तो बजट आया था तो हमने एक वो चीज देखी थी कि अप टू 250 तक कोई टैक्स नहीं, 250 से 5 लाख 5%, 5 लाख टू 7,50,000 तक 10%, 7,50,000 टू 10 लाख का है वहां पे 15%, फिर twelve, twelve point five percent, sorry, 15% के बाद में तुम्हारा 20%, 25%, 30%। सर वो भी तो एक टैक्स रेट था, वो क्या था? बजट जब आया था, निर्मला सीतारमण जी ने जिस दिन बजट दिया था उस दिन न्यूज चैनल वालों ने बड़ा मतलब जोर जोर से टेबल बजा के बोला था उन्होंने, और जोर जोर से बोला था तुम्हारे टैक्स में ये फायदा हुआ वो फायदा हुआ। सर आप तो बोल ही नहीं रहे हो वो चीज जो मीडिया वाले बोल रहे थे। एक बात बताओ, वो जो बोला था उन्होंने कि भैया वो तुम्हारे 5 स्लैब रेट थे, 5%, 10%, 15%, 20%, 25%, 30%, जो टू लाख फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड के गैप में स्लैब रेट दे रखे थे वो लगेंगे, लेकिन उसके लिए स्पेसिफिक कंडीशंस है, वो स्पेशल रेट है करके, ठीक है, वो लगेंगे, वो मैं आपको सिखाऊंगा करके।
वो मैं आपको सिखाऊंगा कि वो वाला वो ऑप्शन दे रखा है आपको कि आप चाहे तो वो वाला स्लैब रेट लो, नहीं तो आप ये नॉर्मल स्लैब रेट लो। तो हम तो नॉर्मल स्लैब रेट की बात करेंगे, कल अपन डिस्कस करेंगे, कल या परसों, जब मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको वो वाला स्लैब रेट लेना चाहिए या ये वाला स्लैब रेट जो नॉर्मल स्लैब रेट है तुम्हारा 5%, 20% एंड 30% वाला ये लेना चाहिए। तो देखेंगे, मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है। तो देखो बेटा, वो सब चीजें हैं, आप ये इसी के टॉपिक में दे रखा है। अगर मैं आपको बताना चाहूं अभी कि वो सर कहाँ दे रखा है वैसा वाला सब, वो 5, 10, 15, 20, तो इसी टॉपिक में यहाँ पे मैंने कुछ ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजिम करके एक नया टॉपिक जोड़ा है, that is alternate taxation regime. मतलब आपके पास ऑल्टरनेट ये भी ऑप्शंस है, और इस ऑप्शन में एक नई सेक्शन इस बार इन्होंने डाली है, that is the 115 BAC करके। और देखो ये वाली सेक्शन, ये देखो 115 BAC section, और ये इंडिविजुअल HUF के लिए यहाँ ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजिम दे रखा है कि अगर आप ये चाहिए तो ये लो। अब आप ये कब लोगे, वो कब लोगे, किसमें क्या फायदा है, वो सब मैं एनालिसिस करके कल परसों तक आपको बता दूंगा। और कल परसों में हम सब सीखेंगे कि भैया कौन सी चीज बेटर है, आपको पुराने वाले में जाना चाहिए या नए वाले में जाना चाहिए। ये ऑल्टरनेटिव है आपके पास, ठीक है। चलो अब अपन अपने टॉपिक पे रहते हैं जो अपन अभी डिस्कस कर रहे हैं। देखो बेटा, मैं आपको सिखा रहा हूं tax rate for the assessment year 21-22 and tax rate for assessment year 21-22 दो तरह की टैक्स रेट रहती है। One is the general tax rate, one is the special tax rate. Special tax rate will discuss with the respective topic. Now we are discussing the general tax rate. और जनरल टैक्स रेट क्या है, तो मैंने आपको बोला कि in case of individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, ये चार एसएससी जो है, इंडिविजुअल HUF, AOP, BOI एक साथ में और आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन, ये जो चार लोग हैं इनके लिए अप टू 2,50,000 तक कोई टैक्स नहीं लगेगा। 2,50,000 से 5 लाख तक 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख 30%। क्या बोला? Up to 250 is basic exemption. अब यहां किसी को दिमाग में एक और डाउट आ रहा होगा, सर हमको तो ये बताया था, हमको तो ये पता है कि 5 लाख तक टैक्स नहीं लगता, आप तो बोल रहे हो 2,50,000 तक ही नहीं लगता, तो यहां पे क्या है? सब चीजें आएगी, डोंट वरी अबाउट दैट। जितने आपके डाउट्स है वो सब क्लियर मैं कर दूंगा, टेंशन ना लो, बहुत कुछ है करिए, ठीक है। तो देखो सबसे पहले individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person up to 2,50,000 there is no tax. 250 to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%। अब एक चीज समझना, लॉ मेकर्स बोलते हैं कि जो ये individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, इनके केस में अप टू 2,50,000 टैक्स नहीं लगता। ये जो अप टू 2,50,000 तक टैक्स नहीं लगता ना, इसको बोला जाता है बेसिक एग्जेम्पशन, इसको बोला जाता है बेसिक एग्जेम्पशन। तो जब भी हम बेसिक एग्जेम्पशन में जहां पे भी वर्ड बोलूं, आप समझना 2,50,000, 2,50,000 is basically basic exemption. अब एक और चीज समझना आप लोग, यहां बेसिक एग्जेम्पशन को लॉ में बेसिक एग्जेम्पशन नहीं बोला जाता। लॉ में इसके लिए एक वर्ड यूज होता है, एक सेंटेंस यूज होता है बेसिकली, और इसको बोला जाता है maximum amount which is not chargeable to tax, that is called MANCT. Maximum amount which is not chargeable to tax is 2,50,000. तो इन सिंपल वर्ड में बोलूं, maximum amount which is not chargeable to tax, ऐसा कितना मैक्सिमम अमाउंट है जिस पे टैक्स नहीं लगेगा, दैट इज 2,50,000। तो इसको बेसिक एग्जेम्पशन बोलो या maximum amount which is not chargeable to tax बोलो, या फिर आप लोग यहां इसको basic exemption maximum amount which is not chargeable to tax या MANCT बोलो, इसका मतलब एक ही है। You got my point और नॉट? यस। अब एक चीज समझना, अगर कोई पर्सन सीनियर सिटीजन है, और ये सीनियर सिटीजन की बात है, वो सिर्फ बात हो रही है in case of the individual, क्योंकि एक बात बताओ, मैं पहले तो आपको क्या बोल रहा था टैक्स रेट कि individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person up to 250 तक कोई टैक्स नहीं, 250 टू 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख 30%। अब अपन बात कर रहे हैं अगर कोई इंडिविजुअल है और जो इंडिविजुअल है वो अगर सीनियर सिटीजन है, क्योंकि एक बात बताओ, इंडिविजुअल की ही एज होती है, सीनियर सिटीजन इंडिविजुअल हो सकता है, कोई एचयूएफ है या फिर एओपी, बीओआई, एजेपी जो है वो कोई सीनियर सिटीजन नहीं हो सकता। तो अगर कोई इंडिविजुअल है और वो इंडिविजुअल जो है, पहली चीज इंडिविजुअल जो है वो अगर तुम्हारा सीनियर सिटीजन है, अब आप लोग मुझे बोलोगे सीनियर सिटीजन क्या होता है, मैं बताता हूं अभी। अगर कोई इंडिविजुअल सीनियर सिटीजन है तो उसके लिए जो बेसिक एग्जेम्पशन है ना वो अप टू 3 लाख हो जाएगा, मींस 3 लाख तक का बेसिक एग्जेम्पशन, 3 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा। इसके बाद जो भी तुम्हारा 3 लाख से ज्यादा एंड अप टू 5 लाख है उस पे टैक्स है वो 5% लगेगा। उसके बाद 5 लाख से ज्यादा एंड अप टू 10 लाख तक की इनकम पे उसको टैक्स 20% लगेगा एंड मोर देन 10 लाख जो है उस पे उसको 30% की रेट से टैक्स लगेगा। लेकिन यहां क्वेश्चन आता है what do you mean by senior citizen, senior citizen किसको बोलेंगे? तो समझना, सीनियर सिटीजन का मतलब होता है, सीनियर सिटीजन का मतलब होता है senior citizen means resident individual age 60 years और मोर इन प्रीवियस ईयर। मैंने क्या बोला, देखो बेटा, सीनियर सिटीजन किसको बोलेंगे, तो here senior citizen means resident individual. अगर कोई भी पर्सन रेजिडेंट इंडिविजुअल है, पहली चीज वो रेजिडेंट होना चाहिए।
सीनियर सिटीजन होने के लिए मेरे भाई लोगों उसका रेजिडेंट होना बहुत जरूरी है। ये जो रेजिडेंट है ना, ये रेजिडेंट होना बहुत जरूरी है। अगर कोई पर्सन नॉन रेजिडेंट है, उसका एज कितना भी हो, वो सीनियर सिटीजन नहीं है। मैं सीनियर सिटीजन होने के लिए पर्सन का रेजिडेंट होना बहुत जरूरी है। एक एग्जांपल लेता हूं कि जैसे मान लो एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर काका, और मिस्टर काका बांग्लादेश में रहता है और वो इंडिया के लिए रेजिडेंट नहीं है, मान लो नॉन रेजिडेंट है। उनकी एज जो है वो मान लो 70 इयर्स है। क्या वो सीनियर सिटीजन है? आंसर is ना बाबा ना, वो सीनियर सिटीजन नहीं है। क्योंकि सीनियर सिटीजन होने के लिए पहली कंडीशन यह है कि सीनियर सिटीजन होने के लिए पहली कंडीशन वो रेजिडेंट होना जरूरी है। और अगर वो काका जो है जिनकी एज 70 इयर्स है, नॉन रेजिडेंट है, उनके लिए 3 लाख का स्लैब रेट का बेनिफिट नहीं मिलेगा। उनके लिए स्लैब रेट का बेनिफिट है, वो स्लैब रेट का बेनिफिट आपका 2,50,000 है वो ही मिलेगा, और बेसिक एग्जेम्पशन 2,50,000 ही मिलेगा। तो देखो बेटा, सबसे पहली चीज रेजिडेंट इंडिविजुअल होना चाहिए, एज 60 इयर्स और more in the previous year, means इस प्रीवियस ईयर में अगर किसी का एज जो है वो 60 इयर्स और मोर हो जाता है तो वो तुम्हारा सीनियर सिटीजन है करके, तो उसके लिए अप टू 3 लाख कोई टैक्स नहीं लगेगा। 3 लाख टू 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख 30%। लेकिन यहां पे एक चीज समझना, लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अगर कोई इंडिविजुअल है और वो सुपर सीनियर सिटीजन है, इंडिविजुअल है वो सुपर सीनियर सिटीजन है, तो सुपर सीनियर सिटीजन है, सुपर सीनियर सिटीजन जिसका एज 80 इयर्स या उससे ज्यादा है, उसके लिए अप टू 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा। मींस 5 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन कोई टैक्स नहीं लगेगा। मोर देन 5 लाख, 5 लाख से लेके और अप टू 10 लाख तक सीधा 20% टैक्स लगेगा, एंड मोर देन 10 लाख जो है उस पे सीधा 30% है वो टैक्स लगेगा। तो देखो बेटा, जो सुपर सीनियर सिटीजन है, अब आप बोलोगे सुपर सीनियर सिटीजन किसको बोलेंगे, तो मैं सुपर सीनियर सिटीजन के यहां लिख लेता हूं सेम वैसा का वैसा जैसा ऊपर लिखा है, resident individual, resident individual age 80 years और more in previous year, means previous year में जिसकी एज 80 इयर्स या उससे ज्यादा हो जाती है, that is called, that person is known as the super senior citizen करके। ठीक है, अब एक चीज समझना, वापस बोल रहे हैं हम, all people please pay attention.
देखो बेटा, मैंने बोला what is the tax rate, तो टैक्स रेट की बात कर रहा हूं। Individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person up to 250 कोई टैक्स नहीं है। 250 से 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, more than 10 lakh 30%। In case of the senior citizen that is resident individual age 60 और more, resident individual age 60 और more that is called senior citizen, उसके केस में अप टू 3 लाख तक कोई टैक्स नहीं है। 3 lakh to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%। In case of the super senior citizen जिनका एज 80 या उससे ज्यादा हो चुका है इन प्रीवियस ईयर, उनके लिए अप टू 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं है। 5 लाख टू 10 लाख 20% और मोर देन 10 लाख 30%। अब एक चीज समझना, यहां पे एक इंटरेस्टिंग वाला पार्ट आता है, सब लोग समझने की कोशिश करना। इधर देखो बेटा, एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, उस एग्जाम्पल पे आप गौर करना और समझने की कोशिश करना। इधर देखो, जैसे एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर बाला, एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर बाला, ये बाला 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 के बाल भी है, बाला। अब एक बात बस समझना, बाला जो है रेजिडेंट है। अब एक चीज समझना, बाला अपना सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है, सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है, मतलब केक काट रहा है। कब काट रहा है पता है? सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है ऑन द फर्स्ट अप्रैल 2021 को। फर्स्ट अप्रैल 2021 को वो बंदा अपना सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है। मेरा आपसे क्वेश्चन ये कि सर इसका जन्म कब हुआ होगा, इसका बर्थ कब हुआ होगा, मुझे बताओ। तो मैं बोलूं इस भाई का बर्थ हुआ होगा, कैलकुलेट करके बताओ ना, 60 ईयर पीछे जाओ सर, आप ही बता दो। तो मैं बताऊं, शायद फर्स्ट अप्रैल 1961 को हुआ होगा। हाँ, 1971, 81, 91, 2001, 2011, 21, या 60, सही है। फर्स्ट अप्रैल 1961 को हुआ था उसका बर्थ। वो सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है, अपना केक काट रहा है, ठीक है। और केक कब काटता है? जिस दिन अपन बर्थडे होता है उसी दिन काटते हैं केक। मेरा बर्थडे 10 दिसंबर को आता है तो मैं 10 दिसंबर को केक काटता हूं। और 10 दिसंबर को सब लोग बोलते हैं, जिनको खुशी हुई नहीं हुई बोलते हैं happy birthday to you and all that thing, वो सब चीजें होती है करके, ठीक है। मेरा यहाँ पे क्वेश्चन आप लोगों को ये है कि ये सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है फर्स्ट अप्रैल 2021 को। फर्स्ट अप्रैल 2021 को ये सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि आपके एग्जाम के लिए प्रीवियस ईयर कौन सा है, तो मैं बताऊं आपके एग्जाम के लिए प्रीवियस ईयर जो है दैट इज द 2021, और प्रीवियस ईयर 2021 का टाइम लिमिट क्या है, दैट इज फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2021। फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, ये आपका प्रीवियस ईयर 2021 का टाइम है। अब एक चीज समझना, सीनियर सिटीजन किसको बोलते हैं? वापस चलते हैं सीनियर सिटीजन पे, अभी तो पढ़ा था सीनियर सिटीजन किसको बोलते हैं। तो resident individual, resident individual age 60 years और मोर इन प्रीवियस ईयर। अगर इस प्रीवियस ईयर में, इट मींस ये वाले पीरियड में जहां पे अपना कर्सर है, देखो ये वाले पीरियड में, ये वाले पीरियड में अगर किसी का एज 60 इयर्स हो गया तो वो सीनियर सिटीजन है, उसको बेसिक एग्जेम्पशन 3 लाख का बेनिफिट मिल जाएगा। उसको बेसिक एग्जेम्पशन 3 लाख का बेनिफिट है, वो 3 लाख का बेनिफिट मिल जाएगा। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि वो जो केक काट रहा है ना, वो जो केक काट रहा है सिक्सटीएथ बर्थडे का, वो केक तो फर्स्ट अप्रैल 2021 को काट रहा है। जन्म कब हुआ था? फर्स्ट अप्रैल 1961 को हुआ था। So my question to all of you, उसका 60 इयर्स कंप्लीट हुआ ये कब माना जाएगा? 60 इयर्स कंप्लीट कब माना जाएगा? फर्स्ट अप्रैल 2021 को माना जाएगा। मींस उसका जो 60 इयर्स कंप्लीट हुआ वो कब माना जाएगा? फर्स्ट अप्रैल 2021 को या थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को? क्योंकि अगर आप मानते हो कि 60 इयर्स का एज फर्स्ट अप्रैल 2021 को हुआ, फर्स्ट अप्रैल 2021 को हुआ, तो इसको हायर बेसिक एग्जेम्पशन 3 लाख का नेक्स्ट ईयर में मिलेगा। लेकिन अगर आप ये बोलते हो कि नहीं नहीं सर, वो बर्थडे भले फर्स्ट अप्रैल को सेलिब्रेट कर रहा है, केक भले फर्स्ट अप्रैल को काट रहा है, बट थर्टी फर्स्ट मार्च को जो है वो उसका 60 इयर्स कंप्लीट हो गया, तो उस केस में अगर मान लो थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को उसका 60 इयर्स कंप्लीट होता है, तो हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट इसी साल प्रीवियस ईयर 2021 में ही मिल जाएगा। सो, मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि कब माना जाएगा 60 इयर्स का एज कंप्लीट कब हुआ, फर्स्ट अप्रैल 2021 को या थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को? इन सिंपल वर्ड बता दूं, प्रीवियस ईयर 2021 में क्या उसको हायर बेसिक एग्जेम्पशन 3 लाख का बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा? बताओ बताओ बताओ।
बताओ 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 मेरे भाई लोगों। तुम जो इतना मुस्कुरा रहे हो। चलो बताओ, 60 इयर्स का एज कंप्लीट कब माना जाएगा? जिस दिन केक काटते हो उसी दिन या उसके पिछले दिन? क्योंकि उसी दिन माना जाएगा तो, तो फिर अगले साल हायर बेसिक एग्जेम्पशन, और अगर उसी, उस दिन के पिछले वाले दिन 60 इयर्स पूरा मान लिया जाएगा तो बेसिक एग्जेम्पशन इसी साल 3 लाख का। बताओ मुझे क्या करना है, बोलो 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 बोलो। हम्म, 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 हम्म। अच्छा मैं बताऊं अभी, देखो अगर आप जिस दिन बर्थ, देखो नॉर्मली ईयर किसको बोलते हैं, नॉर्मल अपन ईयर किसको बोलते हैं, एक ईयर कंप्लीट कब होता है? जैसे कोई चीज 16 जुलाई 2019 को चालू हुआ तो ईयर कंप्लीट कब माना जाएगा? 15 जुलाई 2020 को। मैं जिस दिन कोई चीज स्टार्ट होती है उसके साल पूरा होता है उसके पिछले दिन, तो 15 जुलाई 2020 को साल कंप्लीट हुआ। तो इसी थियरी पे आप चलो, एक बात बताओ, इसका जो जन्म हुआ वो 1 अप्रैल 1961 को हुआ। He is celebrating birthday on 1 April, but बेटा उसका 60 इयर्स तो कंप्लीट 31 मार्च 2021 को हो चुका है ना। 31 मार्च 2021 को उसका 60 इयर्स कंप्लीट हो गया ना, तो इस केस में इसको हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट इसी साल मिल जाएगा। तो इन सिंपल वर्ड बता दूं कि आपका particular year of age complete होता है लास्ट डे को। मैं जैसे 10 दिसंबर 2020 में मैं मेरा थर्टी, अ, लाइक, क्या बोलते हैं, थर्टी फर्स्ट बर्थडे मान लो सेलिब्रेट करने वाला हूं, तो मेरा थर्टी फर्स्ट ईयर का एज 10 दिसंबर को नहीं 9 दिसंबर को कंप्लीट हो गया। और इसको लेके सीबीडीटी ने फिर सर्कुलर निकाला है और सीबीडीटी बोलती है कि अगर आपका 60 ईयर जो कंप्लीट हो रहा है, सिक्सटीएथ बर्थडे जो है वो आप सेलिब्रेट कर रहे हो 1 अप्रैल 2021 को, तो भी ये माना जाएगा कि आपका 60 इयर्स का एज कंप्लीट हो गया था 31 मार्च 2021 को, and you can claim the higher basic exemption का benefit, you can claim the higher basic exemption का बेनिफिट। तो यहां पे मैं आपको अगर एक शॉर्ट में एक चीज लिखना चाहूं तो मैं ऐसे लिख लूं, देखो बुक में तो मैंने हर चीज दे रखी है, कोई दिक्कत नहीं। तो देखो बेटा इधर देखो, मैं ऐसे लिखूं, अगर कोई पर्सन है जिसका बर्थ डेट, बर्थ डेट फर्स्ट अप्रैल 1961 है मान लो, तो basic exemption for previous year 2021 और you can say that assessment year 21-22 कितना मिलेगा? 3 लाख। हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट मिल जाएगा बिकॉज प्रीवियस ईयर 2021 में ये मान लिया जाएगा 60 इयर्स का एज कंप्लीट हो गया। वैसे ही अगर कोई पर्सन है उसका फर्स्ट अप्रैल 1941 है तो बेसिक एग्जेम्पशन इस साल में आपका 5 लाख हो जाएगा। बेसिक एग्जेम्पशन इस साल में आपका 5 लाख है वो हो जाएगा। You got my point और नॉट? अरे बोलो ना, आपको समझा कि नहीं समझा? हम्म, अरे रे रे, समझा कि नहीं समझा? समझा, ठीक है। तो देखो मैंने क्या बताया, एक बार मैं क्विकली रिवाइज करवा रहा हूं। अभी तक जो मैंने टैक्स रेट बताया किस किस का, इधर देखो, individual HUF, AOP, BOI, artificial juridical person. What is the tax rate? Up to 2,50,000, no tax because that is basic exemption. 250 to 5 lakh, 5%, 5 lakh to 10 lakh, 20%, more than 10 lakh, 30%. In case of the senior citizen, senior citizen means resident individual age 60 years or more in the previous year, up to 3 lakh tak there is no tax, or I can say that 3 lakh is basically basic exemption. In case of senior citizen, that 3 lakh is basic exemption. Up to 3 lakh there is no tax, 3 lakh to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%. In case of the super senior citizen means individual resident age 80 years or more in the previous year, up to 5 lakh there is no tax. 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%. I can say that this 5 lakh is basically basic exemption, basic exemption for super senior citizen. अब एक चीज समझना, ये तो रही टैक्स की बात। अब एक बात समझना, ये जो टैक्स आता है ना, इस टैक्स के अंदर आपको ऐड करना पड़ता है सरचार्ज। मीन्स सरचार्ज है वो सरचार्ज भी लगता है। Individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, इनके केस में सरचार्ज भी लगता है। अब आप मुझे बोलोगे सरचार्ज क्या होता है? सरचार्ज मीन्स टैक्स पे tax, you can say that आपका जो टैक्स है उस पे और एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा, दैट इज कॉल्ड सरचार्ज।
अब एक चीज समझना, ये जो सरचार्ज होता है ना, ये किस पे लगाया जाता है? जो ज्यादा पैसा कमाते हैं, जो लोग ज्यादा पैसे वाले लोग हैं, जो ज्यादा पैसा कमाते हैं, उन पे सरचार्ज लगाया जाता है। सर किस किस पे सरचार्ज है और कितना सरचार्ज है? तो individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person पे सरचार्ज कैसे है समझना, that depends on your total income. अगर आपका टोटल इनकम जो है, टोटल इनकम का मतलब होता है नेट टैक्सेबल इनकम, और नेट टैक्सेबल इनकम में डिडक्शन लेने के बाद वाला। एक बात बताओ, डिडक्शन लेने से पहले का इनकम हम जीटीआई बोलते हैं, that is gross total income. इसमें से आप डिडक्शन लोगे, एटीसी वगैरह डिडक्शन अंडर चैप्टर 6A करके, ठीक है, वो लोगे, और डिडक्शन लेने के बाद जो बचेगा it is called your NTI, और I can say that net taxable income. अब एक चीज समझना, ये जो नेट टैक्सेबल इनकम है या टोटल इनकम है, if it is more than 50 lakh, ये 50 लाख से ज्यादा है बट अप टू 1 करोड़ है, तो सरचार्ज लगेगा 10%। जो भी टैक्स आएगा उस टैक्स पे आपको 10% और ऐड करना है सरचार्ज। अगर किसी individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person का net taxable income is more than 50 lakh और अप टू 1 करोड़ है। अब एक चीज समझना, किसी इंडिविजुअल का HUF, AOP, BOI, artificial juridical person का total income is more than 1 crore up to 2 crore, means 1 crore से ज्यादा है बट अप टू 2 करोड़ तक है, तो सरचार्ज का रेट है वो 15% हो जाएगा, मींस 15% की रेट से सरचार्ज लगेगा। अब एक चीज समझना, अगर किसी की इनकम 2 करोड़ से ज्यादा है एंड अप टू 5 करोड़ है तो बेटा 25% की रेट से सरचार्ज लगेगा। Surcharge rate will be 25%। And किसी की इनकम 5 करोड़ से ज्यादा है तो बेटा 37% की रेट से सरचार्ज लगेगा। ये लास्ट ईयर अपनी जो निर्मला ताई है, निर्मला जी ने जब इलेक्शन वगैरह जीत लिया, जब जुलाई में बजट आया तो इन्होंने ये हायर सरचार्ज डाले, जो क्या हाई वेल्थ वाले जो लोग हैं, जो बहुत पैसा कमाते हैं करके, ठीक है, उनके लिए सरचार्ज। पहले क्या होता था पता है कि अगर 1 करोड़ से ज्यादा इनकम है तो सरचार्ज की रेट है वो मैक्सिमम 15% थी, बट इन्होंने ये 25% एंड 37% का जो सरचार्ज रेट है, 25% एंड 37% का सरचार्ज रेट है, ये इन्होंने लास्ट ईयर बजट में डाला। जो लास्ट ईयर 2019 का इलेक्शन के बाद में जो बजट आया था, उन्होंने उसमें 25 और 37% की कैटेगरी डाली। तो एक बात बताओ, आज कितना महंगा हो गया अगर कोई 5 करोड़ से ज्यादा कमाता है। अब यार मैं तो कमाता नहीं करके, ठीक है, इतना सारा आप कमाते होंगे, तो आप अगर 5 करोड़ से ज्यादा कमाओगे तो आपको टैक्स रेट क्या हो गई पता है, 30% तो टैक्स, और उस पे 37% की रेट से सरचार्ज। तो 30% का 37% करोगे, it's comes to the like आपका, और फिर उसमें 4% हेल्थ एंड एजुकेशन सेस और आ जाएगा, तो अप्रोक्स 43% टैक्स आता है। तो जो लोग हैं वो अगर मान लो 5 करोड़ से ज्यादा कमाते हैं तो उनके लिए बेटा इतना टैक्स है, वो इतना टैक्स आता है, 37% की रेट से यहाँ पे सरचार्ज है। तो देखो बेटा, मैंने बोला सरचार्ज किसको लगता है? Individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, इन पांच लोगों के केस में सरचार्ज लगेगा। If your income is more than 50 lakh up to 1 crore 10%, more than 1 crore up to 2 crore 15%, more than 2 crore up to 5 crore 25% and more than 5 crore तो आपको 37% की रेट से सरचार्ज लगेगा। अब एक चीज समझना, ये सरचार्ज किस पे लगता है? टैक्स पे। आप पहले टैक्स निकाल दो और उस टैक्स में फिर जो है वो आप सरचार्ज को क्या कर दो, ऐड कर दो। अब एक चीज समझना और यहां पे जो भी आप टैक्स लेते हो और उस टैक्स में सरचार्ज ऐड कर देते हो, जो भी तुम्हारा टैक्स आता है और उस टैक्स में सरचार्ज ऐड करोगे अगर लगता है तो, इसकी जो टोटल होगी ना उसमें ऑलवेज आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो आपको 4% ऐड करना है। Health and education cess 4% ये आपको ऑलवेज ऐड करना है, मीन्स करना ही करना है, ये लगेगा, सबको लगेगा। तो जो भी टैक्स आया plus surcharge if applicable and उसमें आपको 4% है वो आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस आपको ऐड करना है। You got my point और नॉट? यस। अब एक और चीज समझना आप लोग। सर एक बात बताओ, आप बोल रहे हो health and education cess add करना है, आंसर इज यस। सर आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि सर एक बात बताओ, ये जो ज्यादा लोग पैसा कमाते हैं ना उनके लिए इन्होंने सरचार्ज रेट बढ़ाया, ऑल्टरनेटिवली ऐसा भी तो कर सकते थे टैक्स में एक नया स्लैब क्रिएट कर लेते कि जिसकी इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है उस पर आप 40% टैक्स भरो 30 की जगह, वैसा भी तो कर सकते थे, बट वैसा क्यों नहीं किया? Why they increase the surcharge का रेट? उसके पीछे रीजन ये है कि मैं बता दूं, जो सरचार्ज का जो पोर्शन होता है ना वो पोर्शन सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी जेब में डालती है। मींस जो टैक्सेस का पोर्शन होता है, जो इनकम टैक्स का पोर्शन होता है, उसमें बाइफर्केशन स्टेट गवर्नमेंट को भी जाता है। जो इनकम टैक्स आता है ना वो इनकम टैक्स का प्रपोर्शन है वो सब स्टेट गवर्नमेंट्स को भी बढ़ता है और सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के बीच में शेयरिंग होती है। But when it's comes to the surcharge, surcharge पूरा है वो मोदी जी की जेब में मतलब जाने वाला है, सेंट्रल गवर्नमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट शेयर नहीं करती है। That's why they increase the surcharge का rate rather than income tax की रेट का रेट, क्योंकि इनकम टैक्स बढ़ाया होता तो उसमें स्टेट गवर्नमेंट को भी देना पड़ता और यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती है हम इनकम जो पैसा है वो स्टेट गवर्नमेंट को क्यों दे, इसके लिए उन्होंने सरचार्ज का रेट है वो बढ़ाया है। You got my point और नॉट? यस। अब एक और चीज समझना आप लोग, उसके बाद अपन देखते हैं पार्टनरशिप फर्म पे टैक्स रेट क्या है। तो मैं बताऊं पार्टनरशिप फर्म, तो मैं अगर फर्म की बात करूं तो फर्म में हमेशा एलएलपी इंक्लूड होगी। तो जो भी तुम्हारा पार्टनरशिप फर्म है including LLP as well as the local authority, जो लोकल अथॉरिटी है, एलएलपी है एंड फर्म है, उस पर टैक्स रेट है वो फ्लैट रहती है थर्टी परसेंट। थर्टी परसेंट का tax rate, that is the flat tax rate करके, ठीक है। स्पेशल रेट्स वाली इनकम स्पेशल रेट से ही जाएगी, एलटीसीजी होगा वो ट्वेंटी परसेंट, एसटीसीजी ट्रिपल वन है फिफ्टीन परसेंट, बट बाकी जितनी भी फर्म की इनकम है, एलएलपी की इनकम है, लोकल अथॉरिटी की इनकम है, वो थर्टी परसेंट से। क्या इनको भी सरचार्ज लगता है? Firm, LLP, local authority, answer is yes, यहां पे भी सरचार्ज लगता है। लेकिन कितना लगता है पता है? यहां सरचार्ज की रेट है वो फ्लैट रेट है। कैसे समझना, जैसे सरचार्ज वहां तो सब अलग अलग था, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव, थर्टी सेवन, यहां ऐसा नहीं है। यहां कैसे है कि इनका अगर टोटल इनकम, इनका जो टोटल इनकम और I can say that net taxable income that is more than one crore, अगर एक करोड़ से ज्यादा है तो सीधा ट्वेल्व परसेंट की रेट से सरचार्ज लगेगा। अगर इनका total income, net taxable income is more than one crore, एक करोड़ से ज्यादा है तो सीधा ट्वेल्व परसेंट है, वो ट्वेल्व परसेंट की रेट से क्या लग जाएगा, सरचार्ज। तो देखो बेटा मैंने क्या बोला, जो फर्म है, एलएलपी है, लोकल अथॉरिटी है, उस पर tax rate is thirty percent, total income one crore से ज्यादा है तो सरचार्ज लगेगा कितना, ट्वेल्व परसेंट की रेट से। वन करोड़ से ज्यादा है तो ही सरचार्ज लगेगा, कौन सी रेट से, ट्वेल्व परसेंट की रेट से। एंड बेटा हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो फोर परसेंट आपको ऑलवेज जोड़ना पड़ेगा, ऑलवेज है वो आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो तो फोर परसेंट जोड़ना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है, कोऑपरेटिव सोसाइटी पे टैक्स रेट क्या है, तो मैं बताऊं, कोऑपरेटिव सोसाइटी जो होती है, जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज रहती है, वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज की इनकम में बेसिकली डिडक्शन मिलता है एटीपी का। तो नॉर्मली इनका इनकम आता नहीं, बट अगर मान लो इनकम आता है कोऑपरेटिव सोसाइटी का, तो उस पर टैक्स कैसे लगता है पता है? अगर उनकी इनकम अप टू टेन थाउजेंड है तो टेन परसेंट टैक्स लगेगा, मोर देन टेन थाउजेंड है एंड अप टू ट्वेंटी थाउजेंड है तो टैक्स ट्वेंटी परसेंट से लगेगा, एंड मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड उनकी इनकम है, मींस नेट टैक्सेबल इनकम वो मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड है तो टैक्स है वो थर्टी परसेंट से लगेगा, और इनको भी सरचार्ज लगेगा। Answer is yes. Surcharge partnership firm जैसे सरचार्ज लगेगा at the rate twelve percent if net taxable income is more than one crore, और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो आपका फोर परसेंट है, वो ऑलवेज लग जाएगा, ऑलवेज है वो आपका फोर परसेंट की रेट से लग जाएगा। तो देखो बेटा मैंने आपको क्या बोला, अगर मैं आपको एक बार टैक्स रेट की बात करूं, पहले firm LLP local authority thirty percent flat rate, flat rate thirty percent, surcharge if NTI is more than one crore twelve percent से सरचार्ज लगेगा, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस तो लगना ही लगना है। उसके बाद में मैं अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात करूं तो कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में अप टू टेन थाउजेंड तक है वो टेन परसेंट टैक्स है, up to ten thousand ten percent.
10,000 to 20,000 20% and more than 20,000 30%। Surcharge लगेगा 12% की रेट से if NTI is more than 1 crore, और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो आपका 4% से लगेगा। चलो अब एक काम करो, आप एक बार आपको मैं कुछ बताता हूं अपनी बुक से, वो एक बार आप देख लो, उसके बाद मैं आपको कंपनी का टैक्स रेट बताने वाला हूं कि कंपनी को कौन सी रेट से टैक्स लगता है। तो चलो आप एक काम करो, अब आपके पास जो बुक है उस बुक में यहां से पढ़ना चालू करो, यहां से, यहां से लेके मीन्स आपका पेज नंबर 3 से लेके एंड पेज नंबर 4 में, जहां in case of domestic company है ना उसके ऊपर वाला, यहां तक एक बार आप 2-3 मिनट में ओवरव्यू कर लो और ये एक बार रीड कर लेना जो मैंने आपको सिखाया था, और इसके पास वो पैसा लिख लेना, दैट इज 1 अप्रैल 1961 को अगर किसी का बर्थ हुआ है तो इस साल में उसको हायर बेसिक एग्जेम्पशन 3 लाख का बेनिफिट मिल जाएगा, वैसा आप लिख लेना, ठीक है। चलो तो आप लोग कंपनी का टैक्स रेट को छोड़ के ऊपर जो दे रखा है उसको एक बार आप रीड कर लो, एक बार आप रीड कर लो, फिर मैं आपको सिखाऊंगा कंपनी का टैक्स रेट। ये मैं बोल रहा था ये कि ये कॉपी मार दो अगर ऐसा चाहिए वहां पे तो।
Yes people done. चलो अब अपन चलते हैं कंपनीज पे। सर कंपनीज का टैक्स रेट क्या होता है, इधर देखो बेटा, तो मैं बता दूं कंपनीज बेसिकली दो टाइप की होती है। एक तो तुम्हारी डोमेस्टिक कंपनी और एक तुम्हारी फॉरेन कंपनी। एक तो डोमेस्टिक कंपनी, एक तुम्हारी फॉरेन कंपनी। अब आप मुझे पूछोगे डोमेस्टिक कंपनी क्या होता है, फॉरेन कंपनी क्या होता है, मैं आपको पढ़ाऊंगा आगे जाके, ठीक है। जब डिविडेंड की बात करूंगा तो वहां आपको मैं बताऊंगा डोमेस्टिक कंपनी क्या होती है, फॉरेन कंपनी क्या होती है एंड इंडियन कंपनी क्या होती है। क्या इंडियन कंपनी ही डोमेस्टिक कंपनी होती है या फिर फॉरेन कंपनी भी डोमेस्टिक कंपनी बन सकती है, तो वो अपन डिस्कशन वहां जाके करेंगे। अभी मैं बात कर रहा हूं डोमेस्टिक कंपनी। तो सर आप बता दो डोमेस्टिक कंपनी का टैक्स रेट क्या है। तो अगर मैं टैक्स रेट की बात करूं, टैक्स रेट की बात करूं तो अभी आपका डोमेस्टिक कंपनी है उसके लिए जो नॉर्मल टैक्स रेट है वो टैक्स रेट आपका 30% है। मीन सिंपल सी बात बताऊं मैं, 30% की टैक्स से टैक्स रेट है डोमेस्टिक कंपनी के लिए एंड फॉरेन कंपनी के लिए 40%। डोमेस्टिक कंपनी के लिए 30%, फॉरेन कंपनी के लिए 40%, that is the tax rate. लेकिन यहां एक चीज समझना, डोमेस्टिक कंपनी जो है अगर उसका टर्नओवर, उसका टर्नओवर और I can say that gross receipt, एक सेकेंड, डोमेस्टिक कंपनी और डोमेस्टिक कंपनी का टर्नओवर या जो ग्रॉस रिसिट है वो डोमेस्टिक कंपनी का टर्नओवर और gross receipt for previous year 18-19 is up to 400 crore, तो उस केस में डोमेस्टिक कंपनी का टैक्स रेट है वो 25% हो जाएगा। अदरवाइज जो डोमेस्टिक कंपनी का टैक्स रेट है वो अदरवाइज डोमेस्टिक कंपनी का टैक्स रेट इज 30%। तो देखो बेटा मैंने क्या बोला, all people please pay attention. मैंने बोला कि what is the tax rate for domestic company, तो मैं बोलूंगा डोमेस्टिक कंपनी का टैक्स रेट 30%, फॉरेन कंपनी का टैक्स रेट 40%, डोमेस्टिक कंपनी का 30%, फॉरेन कंपनी का 40%। बट डोमेस्टिक कंपनी का अगर टर्नओवर या gross receipt for previous year 18-19, is up to 400 crore, तो उस केस में डोमेस्टिक कंपनी का टैक्स रेट 25%। एक बात बताओ मुझे, आप टैक्स कौन से ईयर के लिए निकाल रहे हो? आप जो टैक्स निकाल रहे हो वो टैक्स निकाल रहे हो प्रीवियस ईयर 2021 के लिए और असेसमेंट ईयर 2022 के लिए। तो प्रीवियस ईयर 2021 के लिए टैक्स तो निकाल रहे हो, लेकिन डोमेस्टिक कंपनी के केस में टैक्स रेट देखने के लिए 25% या 30% टैक्स रेट देखने के लिए आपको टर्नओवर प्रीवियस ईयर 18-19 का देखना है। मींस प्रीवियस ईयर 18-19 में if turnover is up to 400 crore तो आपका टैक्स रेट 25%, अदरवाइज 30%। अब क्वेश्चन ये आता है ऐसा क्यों सर? अगर एक बात बताओ, 25% का बेनिफिट देना है जो भी कम टर्नओवर वाली कंपनी है तो टर्नओवर करंट ईयर का ही बोल देते भाई। करंट ईयर लॉजिकली तो वैसा ही होना चाहिए कि करंट ईयर जो तुम्हारा है 2021 प्रीवियस ईयर, 2021 प्रीवियस ईयर में अगर आपका टर्नओवर अप टू 400 करोड़ है तो आपका जो टैक्स रेट है वो 25% होना चाहिए। लॉजिकली तो ऐसा होना चाहिए। तो फिर इन्होंने ऐसा क्यों दे रखा कि प्रीवियस ईयर 18-19 का टर्नओवर अप टू 400 करोड़, तो उस केस में इस साल में आपका टैक्स रेट है वो 25%, ऐसा क्यों? कोई मुझे बता सकता है क्यों ऐसा? क्यों इन्होंने प्रीवियस ईयर 18-19 डाला है यहां पे कि 18-19 का turnover is up to 400 crore, तो इस साल में आपका टैक्स रेट है वो 25%, ऐसा क्यों? कोई मुझे बता सकता है इसके पीछे का रीजन, लॉजिक? क्या लॉजिक है, क्या रीजन हो सकता है? आपने दो तीन लोगों ने बोला ओ वेरी गुड, आपके दिमाग में एक चीज आई, किसी किसी बच्चों के दिमाग में आई, कोई तो बोलता है ऐसे ही, कोई बोलता है ये ये कंसेप्ट उस टाइम आया होगा तब, कोई बोलता है ऐसे ही निर्मला सीतारमण ने बोला अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो 18-19, ठीक है, previous year. Is it like that? Answer is no, it's not like that. ऐसा इसके लिए है, उसके पीछे भी लॉजिक है। निर्मला सीतारमण बोलती है कि हमको पता है कि आप लोगों को अगर ये बोला कि इस साल का टर्नओवर अप टू 400 करोड़, तो आप अपने टर्नओवर को मैनिपुलेट कर सकते हो। 25% का बेनिफिट लेने के लिए कंपनियां क्या करेगी, अपने टर्नओवर को मैनिपुलेट कर सकती है। मैनिपुलेट कैसे? जैसे मान लो अपना प्रीवियस ईयर कौन सा है, 2021, तो प्रीवियस ईयर 2021 जो है अगर इस साल के टर्नओवर को रेफर किया होता तो लोग क्या करते, अपना टर्नओवर कितनी भी कोशिशें करके और भैया 400 करोड़ तक ही रखते। जो बड़ी कंपनियां हो सकता है 420 करोड़ का था वो सेल्स रिटर्न कर देते, या टर्नओवर को मैनेज कर सकते थे, इस साल में बिलिंग है वो अगले साल कर लेते, ऐसा कुछ कर सकते थे करके। तो इन्होंने बोला इसलिए हम 2021 का टर्नओवर नहीं देखेंगे, तो आप मुझे बोलोगे कि सर एक काम करो ना, फिर टर्नओवर प्रीवियस ईयर 1920 का लिखना था, चलो लास्ट ईयर का टर्नओवर। लेकिन मुझे एक बात बताओ, लास्ट ईयर जो है वो फर्स्ट अप्रैल 2019 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 को कंप्लीट होता, और अगर मान लो इन्होंने 1920 को रेफर किया होता, और बजट कब आता है याद है ना आपको, बजट कब आता है, अपन ने देखा तो था कि फर्स्ट फेब 2020 को बजट आता है, और फर्स्ट फेब 2020 को बजट में निर्मला सीतारमण ने बोला कि 1920 का टर्नओवर अप टू 400 करोड़, तो आपको अपना टर्नओवर मैनेज करने के लिए टाइम था फेब और मार्च का। तो इसके लिए मतलब इंडिया वाले जो लोग हैं वो अपना मतलब क्या बोलते हैं कि अपना दिमाग ना लगाए, इसके लिए बोला टर्नओवर फॉर प्रीवियस ईयर 18-19। अगर आपका प्रीवियस ईयर 18-19 का टर्नओवर इज अप टू 400 करोड़, तो उस केस में आप बेनिफिट ले सकते हो 25% का, अदरवाइज आपको 30% है वो डोमेस्टिक कंपनी के लिए टैक्स रेट रहेगी। तो मैं बोलूं टैक्स रेट क्या है, तो देखो डोमेस्टिक कंपनी के लिए टैक्स रेट 25%, फॉरेन कंपनी के लिए टैक्स रेट सॉरी डोमेस्टिक कंपनी के लिए टैक्स रेट 30%, फॉरेन कंपनी के लिए 40%। बट अगर डोमेस्टिक कंपनी का टर्नओवर प्रीवियस ईयर 18-19 का अप टू 400 करोड़ है तो टैक्स रेट इज 25%। अब एक चीज समझना, एक मार्केट में एक डाउट यह है कि अगर वो कंपनी प्रीवियस ईयर 18-19 में थी नहीं, कंपनी बनी ही नहीं है, मींस कंपनी जो है वो 1920 या 2021 में इनकॉर्पोरेट हुई है, तो सर उसके केस में क्या होगा, क्या उसको 25% का बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा? अब इसको लेके मार्केट में कंफ्यूजन है, ठीक है, और ये कंफ्यूजन अभी भी क्लियर नहीं है। कोई बोलता है मिलेगा, कोई बोलता है नहीं मिलेगा। बट मैं बता दूं, लैंग्वेज जो है, अगर आप फाइनेंस एक्ट की लैंग्वेज देखोगे उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि company whose turnover for that year, means उस ईयर का टर्नओवर अप टू 400 करोड़ होना चाहिए। तो उस ईयर में वो कंपनी थी नहीं, मतलब उसको 25% का बेनिफिट है वो नहीं मिलेगा, उसको 30% की रेट से टैक्स पे करना पड़ेगा। एग्जामिनर ऑब्वियसली ऐसे पॉइंट्स पे नहीं पूछते हैं क्वेश्चन, बट अगर आ जाए तो आप ये लिखोगे कि 30% का टैक्स रेट लगेगा करके, ठीक है, 30% इज टैक्स रेट, 25% का बेनिफिट नहीं मिलेगा। बट ऑल्टरनेटिवली आप ऐसा भी लिख सकते हो कि अगर ऑल्टरनेटिव इंटरप्रिटेशन आप लेते हो तो वैसा आप कर सकते हो। बट अगर मेरा इंटरप्रिटेशन बोलोगे, अगर मैं लॉ का लैंग्वेज देखूँ तो उसमें बोला हुआ है 18-19 का टर्नओवर आपको देखना है, और 18-19 में अगर वो कंपनी नहीं थी, इसका मतलब जो है वो ये वाला जो 25% का बेनिफिट है वो उसको अवेलेबल नहीं होगा और 30% की रेट से टैक्स लग जाएगा। अब आप मुझे बोलोगे सर हमने तो ये सुना है कंपनी पे टैक्स रेट 22% हो गया है, 15% हो गया है, वो सब ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजिम में पढ़ने वाले हैं। जो ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजिम में आपको पढ़ाऊंगा वहां पे वो मैं आपको बताऊंगा कि कहां 22% है, कहां 15% है। अभी आपके लिए डोमेस्टिक कंपनी के लिए टैक्स रेट इज 30%, फॉरेन कंपनी के लिए 40%। डोमेस्टिक कंपनी का टर्नओवर फॉर प्रीवियस ईयर 18-19 इज अप टू 400 करोड़, तो टैक्स रेट है वो तुम्हारा हो जाएगा 25%। अब एक और चीज समझना, सर इनके केस में क्या सरचार्ज लगता है? आंसर इज यस। अब सरचार्ज कितना लगता है, कैसे लगता है, समझना। तो अगर मैं बात करूं कंपनी के केस में सरचार्ज की, तो सरचार्ज लगता है, और सरचार्ज के भी दो स्लैब है। कैसे? अगर कंपनी का net taxable income is more than 1 crore up to 10 crore और more than 10 crore, net taxable income is more than 1 crore up to 10 crore है, तो डोमेस्टिक कंपनी के केस में 7% एंड 10 करोड़ से ज्यादा है तो 12%। एंड फॉरेन कंपनी के केस में, यहां पे आपका फॉरेन कंपनी के केस में 2% एंड 5%। तो मैंने क्या बोला, all people please pay attention. अगर मैं बात करूं what is the surcharge rate, तो सबसे पहले domestic company, if your NTI is more than 1 crore up to 10 crore तो 7%, more than 10 crore then 12%, foreign company में 2% एंड 5%। अब आप बोलोगे फॉरेन कंपनी में सरचार्ज की रेट कम क्यों है? क्योंकि फॉरेन कंपनी में टैक्स रेट बहुत ज्यादा है ना। जब 40% की रेट से टैक्स ले रहे हैं तो यहाँ पे सरचार्ज की रेट कम है। Sir health and education cess यहाँ पे भी जुड़ेगा? आंसर इज यस, यहाँ पे भी आपका हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो जुड़ जाएगा 4% की रेट से। कौन सी रेट से? 4% की रेट से हेल्थ एंड एजुकेशन सेस जुड़ जाएगा। तो देखो अगर मैं आपकी बुक पे आऊं और बुक पे देखो क्या लिखा हुआ है, in case of domestic company where the total turnover of और a gross receipt in the previous year 18-19 को रेफर किया हुआ है does not exceed 400 crore rupees, then 25% of total income and otherwise 30% tax rate amended by finance act 2020। पहले अलग था, पहले इसमें लिखा हुआ था लास्ट ईयर के लिए प्रीवियस ईयर 17-18 का टर्नओवर देखने को बोला था, बट अब प्रीवियस ईयर 18-19 का टर्नओवर देखना है। 7% surcharge if the total income exceed 1 crore but does not exceed 10 crore, and where total income exceed 10 crore, surcharge will be at the rate 12% of such income tax. In case of foreign company 40% का tax rate लगेगा। 2% surcharge if income exceed 1 crore but does not exceed 10 crore and more than 10 crore तो surcharge है वो 5% हो जाएगा। Health and education cess है वो आपको हमेशा ऐड करना है करके, ठीक है। In all the cases health and education cess is आपका 4% of the total income tax and surcharge में दोनों को मिला के आपको उस पर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस 4% लेना है, ठीक है। अब एक चीज समझना, अब एक बात समझना, जो तुम्हारी इनकम होती है ना, जिसको अपन एनटीआई बोलते हैं या अपन टोटल इनकम बोल सकते हैं, ठीक है। तो जो टोटल इनकम होती है ना, वो टोटल इनकम और I can say that NTI and जो टैक्स पेबल, जो लास्ट में टैक्स आता है, ये दोनों चीजें आपको राउंडेड ऑफ करनी पड़ती है in the nearest rupees of 10, means आपको नियरेस्ट 10 रुपए में राउंड ऑफ करनी पड़ती है। ये दोनों चीजें आपको राउंडेड ऑफ करनी पड़ती है in the nearest rupees of 10। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे मान लो आपका 16,000 नाइन सिक्सटी टू है तो आप लिखोगे sixteen thousand nine hundred, sorry nine sixty, sixteen thousand nine sixty nearest rupees of ten में। अगर sixteen thousand nine sixty five है तो आप लिखोगे sixteen thousand nine seventy, and अगर मान लो sixteen thousand nine sixty nine है तो भी आप लिखोगे sixteen thousand nine seventy. मतलब सिंपल सी बात है, पाँच या पाँच से ऊपर है तो आप अगले वाले टेन में जाओ, और अगर पाँच से नीचे है तो आप राउंडेड ऑफ कर दो आपका उसके नीचे वाले टेन में। अब एक चीज समझना, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, rounding of the income and tax, any amount of income and tax rounded off in the nearest rupees of ten. ये कहाँ लिखा हुआ है इनकम टैक्स एक्ट में, तो मैं बता दूं, ये आपको एक सेक्शन होती है, इनकम को राउंडेड ऑफ करना है, ये सेक्शन टू एटी एट ए में लिखा हुआ है, आपको चाहिए तो यहाँ लिख लो। और टैक्स को राउंडेड ऑफ करना है, ये आपको टू एटी एट बी में लिखा हुआ है। तो two eighty eight A and two eighty eight B में ये दोनों चीजें दे रखी है, ठीक है। चलो इसके आगे ये रिबेट क्या है, कैसे है, वो अपन कल चालू करेंगे। आज अपन ने नॉर्मली आपको टैक्स रेट के बारे में बताया और इनकम टैक्स का जो इंट्रोडक्शन था वो मैंने आपको बताया। कल से हम चालू करेंगे कुछ मार्जिनल रिलीफ, कुछ क्वेश्चंस करेंगे। तो कल के लेक्चर में अपन बहुत सारे क्वेश्चंस एंड ऑल है वो अपन डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। चलो thanks a lot people, आज के लिए इतना बहुत है।